फादर का अपने बेटे के गर्ल्फरेंड के साथ अफेर हो जाता है अब आगे क्या होगा आज के हमारी मुवी डैमेज जो 1992 की एक होलिवुड मुवी है इसमें हम देखेंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा इसे चानल को बहुत सपोर्ट मिलता है और बीना किसी दरीके एक्स्मिनेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन केरेक्टर स्टीफन हमें दिखाये जाता है एक पॉलिटिकल ओफिस में काम करता है स्टीफन को प्राइम मिनिस्टर ने बुलाया वह उसे अब प्रमोशन मिलने वाला है उनके साथ जब उसकी मिटिंग होती है तो उसके वह बहुत प्रेज करते है वो अपने काम में बहुत अच्छा था स्टीफन के घर पर उसकी वाइफ और बेटी है उसका बेटा बड़ा हो चुका है और वो भी पॉलिटिकल ओफिस में ही काम करता है इसके बाद हमें स्टीफन के ओफिस में पार्टी दिखाई जाती है इस पार्टी में स्टीफन के बास एना आई उसकी बेटे की गल्फरेंड वो अपने आपको इंट्रुट्यूस कराती है स्टीफन को एना पसन आई थे और इन दोनों में ओकॉर साइलेंस इस थे इसके बाद हमें दिखाय जाता है एक दिन एना स्टीफन को कॉल करती है उसने उसे एक लोकेशन और टाइम दिया स्टीफन वहा गया और डारेक्टली एना के साथ इंटिमेट हो जाता है फर्स सीन में जब हैं मिले थे उसके बाद इनकी रिलेशनशिप डेवलोप हुई है एक दिन स्टीफन के पास उसका बेटा आया और वो बहुत ही खुश था गहता है मुझे पॉलिटिकल एडिटर की जॉब मिली है स्टीफन इसे सप्राइस्ट हो गया क्योंकि बहुत बड़ा प्रमोशन है वो अपने बेटे के लिए बहुत ही खुश था अब इसी प्रमोशन की खुशी में सब फैमिली डिनर करते हैं मार्टिन के ग्रैंटपा उसके लिए खुश थे उसने इतनी प्रोक्रिस की थी उन्हें एना भी पसन आई एना को उसके फैमिली के बारे में पूछा जाता है कहती है मेरे फादर एक डिप्लोमैट थे उसकी मदर एक फ्रेंज है उसकी चार शादिया हो चुगी है उसकी फैमिली हमेशा मूँ होती रहती थी ब्रदर है एक्चुल में एना को एक ब्रदर था पर उसने सुसाइड कर ली इंग्रित ने पूछा ऐसा क्यों हुआ था एना कहती है को किसी से प्यार करता था एक अन्वरसेशन बहुत ही अजीब हो गए तो जल्दी से मार्टिन एना को यहाँ से ले कर जाता है मार्टिन को गया रात में स्टीफन एना के पास आता है वो कहता है हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा दिनर करते वक्त पूरे टाइम तक में तुम्हें पाना चाता था तुम्हें टच करना चाता था होल्ड करना चाता था एना कहती है तुम वरी मत करो मैं हमेशा यही रहूंगी इसके बाद passionately ये दुनों एक दुसरे के साथ intimate हो जाते है intimate होने के बाद एना अपने ब्रदर के बारे में और भी बाते कर रही थे वो खहती है मेरी family को बहुत बार move होना पड़ा मैं और मेरा ब्रदर हम दोनों ही एक दुसरे का सहारा थे मेरा ब्रदर मेरे लिए possession हो गया वो मुझे सिर्फ उसके लिए पाना चाता था एना की ब्रदर ने प्यार की वज़े से suicide की पर ये प्यार वो एना से ही करता था एना ने कहा life में सबसे बुरी चीज जो हो सकती है वो already मेरे साथ हो चुकी है मेरे ब्रदर की जाने के बाद में बहुत ही तूट गई थी मेरे पास जो option थे एक तुम्हें वैसे ही रहती या आपने आपको खड़ा करती है damaged लोग ये बहुत ही dangerous होते है क्योंकि उन्हें फिर से उटना आता है एना स्टीफन से कहती है जो भी चल रहा है वो बहुत ही अच्छा है प्लीज इसे change मत करना स्टीफन के एक conference थी तो चाहता था कि उसके साथ एना आए पर एना उसे मना अगर देती है जब बात में स्टीफन की अपनी wife से बात हुए तो इसे पता चला कि Martin और एना कि दुनों Paris गए हुए है स्टीफन इसके बाद अपने conference में तो गया पर उसका मन लग नहीं रहा था वो फिर अपना mind change करकर directly Paris आ जाता है उसने एना को call किया एक जगा पर मिलने के लिए पुलाया एना उससे मिली तो उसे kiss करने लग जाता है कहता है तुमसे बहुत प्यार करता हूँ तुम्हारे अलावा में कुछ भी चीज़ देख नी सकता एना कहती कि मुझे वापस जाना पड़ेगा मार्टिन अभी भी सो रहा है वो चली गई पर स्टीफन एना का होटेल में रूम लेता है उसने अपनी होटेल की खिड़की से देखा तो एना और मार्टिन ये दोनों इंटिमेट हो रहे थे स्टीफन को बहुत बुरा लगा वो बहुत रोता है स्टीफन घर आने पर नोटिस कहता है उसकी डॉटर का बॉइफरेंड घर पर आया हुआ था ये उसे बहुत यजीब लगा स्टीफन की वाइफ कहती है तुम्हारी बेटी प्यार में है आज जब स्टीफन फेस से ओफिस गया तो फेसे एना को कॉल करता है आज वो उससे सिर्फ इंटिमेट होने के लिए नहीं मिलना चाहता था ये दोनों मिलकर एक पाक में आए एना कोई आइडिया अच्छा नहीं लगता वो स्टीफन के साथ सिर्फ बेट की रिलेशेंशिप ही रखना चाहती है इसके आलावा वो कोई भी इंटिमेसी नहीं चाहती स्टीफन कहता है मैं मेरी वाइफ को छोड़ दूँगा ये ही सब के लिए ठीक होगा एना कहती है तुम्हारे बेटी का क्या स्टीफन ने कहा कि वो भी ठीक हो जाएगा कोई भी प्रॉलम नहीं होगा एना कहती है कि वो हमेशा के लिए तुमें हेट करेगा तुम अपनी फैमिली लॉस्ट कर दोगे और किस वज़े से ताकि मेरे साथ रह सको मेरे साथ ब्रेकफास्ट कर सको ये सब ओल्रेटी तुम्हें तुम्हारे वाइफ के साथ मिल रहा है जो चीज तुम पाने की कोशिश कर रहे हो यह already तुम्हारे पास है एना चाहती थी कि सब कुछ जो चल रहा है वैसा ही चलना चाहिए एक दिन स्टीफन का बहुत ही important interview था उसकी wife ने पुरा देखा उसे congratulate करती है वो उसके पास आई कहा हम first time मिले थे तो तुम एक doctor थे छोटी छोटी चीजों में भी स्टीफन को एना के साथ जो passion मिलता है वो अपनी wife के साथ नहीं मिलता एक दिन जब स्टीफन एना से मिलनी के लिए आया तो वहाँ पर Peter आया हुआ था Peter एना का बच्पन का friend है वो भी ना बताए आया हुआ था इसी वज़े से दोनो surprise थे स्टीफन पीटर से बुझता है तुम उसे कब से जान दे हो पीटर कहता है मैं उसे बहुत अच्छे से जानता हूँ वो आज कल मार्टिन के साथ बहुत ही खुश है यह वो deserve करती है यहाँ पर indicate होता है कि पीटर को स्टीफन और एना के बारे में पता चल चुका था स्टीफन अभी तो यहाँ से चला गया था पर पीटर की जाने के बाद वो फिर से वापस आता है एना से पुछता है यह सब क्या था एना कहती है कि पीटर मेरा first boyfriend था एक दिन में उसके साथ डेट पर गई थी जब वो मुझे घर डॉप करने के लिए आया तो हम कार में किस करने लग गए यह सम मेरे ब्रदर ने देख लिया था वो बहुत जेलस हो गया वो मुझे सिर्व उसके लिए चाहता था उसने मुझे पूछा क्या तुम अब सब के साथ डेट पर जाओगी क्या इस वर्ल्ड को हमारे बीच में आने दोगी एना ने इस सारी बात को इगनोर कर दिया उसका ब्रदर दो तीन घंटे तक उसके डोर के बाहर था एना ने उसे कोई भी रिस्पॉंस नहीं दिया जब उसके ब्रदर की आवाज कम हुई तब उसने सुसाइड कर ली थे इस बात से एना बहुत ही शौक में थी इस गर में एना और उसके पैरेंस नहीं रहना चाते थे पीटर की फैमिली को जान दे थे तो उसी की पास गए एना गम में थी तो पीटर ने उसे सहरा दिया एना ने कहा पीटर ने मुझे बहुत सपोर्ट किया था अपने गम में एना फर्स टाइम पीटर के साथ ही इंटिमेट हुई थे स्टिफन को एना के लिए बहुत ही पुरा लगा इंगरित का बड़े था तो अपने फादर के पास हो जा रही थी अपनी पूरी फैमिली के साथ ये बड़े उस पेंट करना चाती थी मार्टिन सेलिबरेट करने के लिए एना को भी लेकर आ रहा है इंगरित को पसंद नहीं आता एना उसे ज़रा अजीब लगती है ये सब ग्रैंटपा के पास आए किस तरह से बच्पन में ये सब यहाँ आया करते थे इसके बारे में बाते हो रही थी मार्टिन कहता है बच्पन में सब कुछ बहुत ही परफेक्ट था पर फिर भी उसे खाली-खाली लगता था उसके फैमिली हमेशा उसे एमटी लगी है उसमें कभी भी कोई भी जगडे नहीं हुए जिस तरह से हर फैमिली में पैशन होता है ये कभी भी नहीं था इस बात के लिए वो अपने फादर को दोशी मानता है स्टीफन ने कभी भी अपनी फैमिली के उपर जादा ध्यान नहीं दिया इसके बाद नेक्स डे मार्टिन और एना साथ थे इन्हें देखकर स्टीफन जेलस हो गया मार्टिन अनौस करता है कि वो एना से शादी करने वाला है सिर्फ उसके ग्रैंड फादर ही उसके लिए खुश थे इंगरीद को भी अना पसन नहीं और स्टीफन का कुछ अलग प्रॉल्म है स्टीफन जब मार्टिन के साथ अकिला था तो उसे बुचता है कि आना ने तुमें डारेक्ली हा कह दिया वो कहता है कि हा मार्टिन ने अपने फादर को जो भी बुरा कहा इसके लिए उसे अपोलोजाइस करता है इसके बाद वो कहता है आना में कुछ अजीब साई सैडनेस है वो जब उसके साथ होता है तो एक क्यूर हो जाता है स्टीफन ने कहा ये तो नर्स की तरह लगता है मार्टिन समझाता है कि आना जब मेरे साथ होती है तो उसके एक अलग ही साइड है राद में सब के सो जाने के बाद आना और स्टीफन हे फिर से एक दुसरे से मिले अंदर जाकर इंटिमेट हो गए आना के रूम से जब स्टीफन बाहर आया तो उसकी डॉर्टर ने देख लिया था अले दिना कर वो अपनी डॉर्टर को समझाता है कहता है तुम्हारी मदर और मुझे हम दोनों को आना अच्छी नहीं लगती है मार्टिन से शादी से पहले हमें उसे बात करनी थी इसी वज़े से मैं गया था डॉर्टर भी यह सब बात समझ जाती है फिर भी डर है इसायद उसे कुछ ना कुछ तो पता है अब नेकसीन में एना की मदर मार्टिन की फैमिली से मिलने के लिए आई हुई है एना की मदर सप्राइस थी कि मार्टिन एक बहुत ही अच्छा लड़का है वो कहती है कि एना की यूज्वल चोईस से तुम बहुत ही डिफरेंट हो वो हमेशा बहुत ही घटिया लड़कों को डेट करती है यही बाते करते करते थोड़ी दिर में एना की मदर ने एना के ब्रदर के बारे में बाते निकाली वो कहती है एना का प्रदर और मार्टिन ये दोनों बहुत ही सेम दिखते है ये बाद सब के लिए बहुत ही आजीब थी एना अपने मदर पर चीड़ गई क्योंकि उसे सब्जेक नहीं निकालना चाहिए था एना की मदर को बहुत ही बुरा लगा कि लंज उसकी वज़े से बरबात हो गया स्टीफन एना की मदर को उसके होटेल तक छोड़ने के लिए आया मदर कहती है एना आज कल बहुत ही खुश है किसी वज़े से ये सब बरबात हो जाए ये सही नहीं होगा स्टीफन कहता है कि आप किस बारे में बात करे हो एना की मदर ने का मुझे तुम्हारे बारे में सब कुछ पता है लंज पर तुम्हें एक दूसरे को देख भी नहीं पा रहे थे मदर कहती कि जो भी चल रहा है इसे अभी क्या भी बन करतो वरना इसके consequences बहुत ही बुरे होंगे स्टीफन ने फिर एना को call किया कहा हमारे बीच में जो भी चल रहा है कि हम अब खतम कर डालेंगे यहीं मार्टिन और तुमारे लिए दोनों के लिए सही है इसके बाद स्टीफन मार्टिन से मिलने के लिए आया मार्टिन की डेश पर उसकी एना की और स्टीफन की फोटो थी इसे स्टीफन देख रहा था मार्टिन कहता है अगर आप चाहो तो इस फोटो को रख सकते हो स्टीफन ने आज कनफेस किया कहा तुम्हें जो भी लगता है यह सब कुछ सही है हमारे फैमिली पर मैंने ज़ादा फोकस नहीं किया था मुझे लगता था यह लाइफ मैं सब चीज़े में कंट्रोल कर सकता हो परे सही नहीं था तुम स्मार्ट हो तुम्हें इसके बारे में और्डेडी पता है को अपने बेटे पर बहुत ही प्रावड है स्टीफन रात में बहुत ही देर तक काम करता है वो डिस्टब था तो उसे घर भी नहीं जाना था आज पार्टी थी तो इंगरीट ने उसे कॉल किया वो उसे मना कर देता है कहता है कि मुझे बहुत सारे काम है और मेरे कलीब भी मेरे साथ काम कर रहे है हम देखते हैं इंगरीद के पास स्टीफन की फ्रेंड थे उसे पता चल गया स्टीफन उसे जूट कह रहा है स्टीफन आजकल बहुत ही डिस्टव था और अभी अभी इंगरीद को पता चला यह उसे प्रोमोशन मिला है फिर भी हो सैड था तो उसके पास आई उसने पूचा कि क्या हुआ है स्टीफन कहता है इशायद मैं प्रोमोशन नहीं चाहता उसके साथ जो भी चल रहा है उसे एक्स्प्लेन नहीं कर सकता इस बात से इंगरीद भी अपसेट हो गई एक दिन एना ने स्टीफन के ऑफिस में गिवड पेचा उसमें उसके नए घर की की थी एना और स्टीफन की बीच में जो भी चल रहा है या मैशा सही से चलता रहे इसी वज़े से एना ने किसे सेपरेट घर लिया था स्टीफन ए घर जाकर देखकर आया एक दिन फिर से मार्टिन एना को लेकर घर आया था जब एना और स्टीफन अके रहे थे तो एना कहती है अगर मुझे तुमसे दूर होना होता तो यह मार्टिन से शादी नहीं करती है वो स्टीफन के पास रहना जाती है इसी वज़े से वो मार्टिन से शादी करने वाली है इन्होंने डिसाइड किया और फिर से एक दिन वो एना की घर पर मिले ये जब दोनों इंटिमेट हो रहे थे तबी एना को ढूंते हुए मार्टिन वहाँ पोच गया उसने डोर खोल कर इन्हीं इंटिमेट होता देख लिया मार्टिन बहुत बड़े शौक में था उसका ध्यान निरा उपर से और नीचे गिर गया उसकी इंस्टनली डेथ हो जाती है स्टीफन वैसे ही भागते हैं उसे गले लगा लेता है वो बहुत रोया अब एक्चुल में यहां हुआ क्या ये पुलीस की वज़े से सब को पता चल गया रात में स्टीफन घर पर आता है उसकी वाइफ ने अपने आपको हर्ट कर लिया था वो बुच्छता है कि तुमने ऐसा क्यों किया वो गहती है ये दर्द बहुत ही जादा है इस पेन को हैंडल नहीं कर सकते इंग्रित ने का मार्टिन को एना के फ्लैट के बारे में पता नहीं था पर होमोनर ने घर पर कॉल किया मार्टिन के लिए सप्राइस था तो यही फ्लैट देखने के लिए गया स्टीफन और एना के आने का टाइम और मार्टिन के बहाँ जाने का टाइम यह सेम हो गया इंगरित ने कहा कि कोईसे डंस था अगर उसे पता नहीं चलता तो यह हमेशा चलता रहता तुमने अपने आपको मार क्यों नहीं डाला तुम इतने बुरे भी नहीं हो सकते हैं वो रोने लग गए तो स्टीफन उसे गोलिया देता है वो गहती है मुझे ही मेरा बेटा वापस चाहिए अगली सुबा जब वो उठी तो स्टीफन उसके पास था हमें एक दूसरे से कभी मिलना ही नहीं चाहिए था क्या कभी तुमने मुझे प्यार किया था क्या मुझे कभी तुम एट्रेक्टेड थे स्टीफन इस पर कुछ भी आंसर नहीं कर पाता आज उसे अपनी ज यही है वो सब चेक करता है तो एना बेडरूम में ही थी वो इससे कोई भी बात नहीं करना चाहती थी इसके बाद मुवी में बहुत सारा टाइम गुजर चुका है स्टीफन ने सब चीज़े छोड़ दी हमेशा अलग-अलग जगा पर वो घुमता रहा उसने रियलाइस किय है कि हम humans कैसे बने हैं हमारे पीजे purpose क्या है इस सब के बारे में नहीं जानता जब आदमी प्यार करता है तो चीज चीज़ को जान नहीं सकता उसके थोड़े से करीब आ जाता है प्यार के अलबा इस वर्ड में कोई भी चीज़ मैटर नहीं करती अब वो अकेला पड़ चु आना के साथ उसका एक बेवी भी था वो अपने लाइफ में मूवान हो चुकी है इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है स्टीफन है हमारा बहुत ये फॉल्डी कैरेक्टर है उसका अभी भी भ्रहम है कि आना से वो प्यार करता था तो इसी वज़े से उसने सब कुछ किया उसकी एक ब्यूटिफुल सी फैमिली थी कुछ बल के लिए उसने सब कुछ बरबात कर दिया और फाइनली वो अकेला था इसके सब कंसिक्वेंसेज अब उससे आगे की आने वाली लाइफ में भूगदने बढ़ेंगे प्यार तो हम सब को करना चाहिए उसके लिए मेट हमें पता होनी चाहिए आज का वीडियो हम यही कतम करते है अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दिजेगा मैं बहुत सारी मुविज लेकर आते रहे तो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दिजे और बेल नोटिविशन आइकन दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एग ने मुविज के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये